आज का दिन है रविवार का दिनांग 29 अक्टूबर 2023 कृष्ण पक्ष हिंदू मास कार्दिक तिथी प्रदिपदा नक्षत्र भरणी रहेगा आज का योग है सिद्धी और करण बालव रहेगा आज के खास दिन पर सूर्य तुला राशी में रहेंगे और चंद्र मेश राशी में रहेंगे आज का भी जीत मूर्त सुभा 11 बच कर 44 मिनट से लेकर दोपहर 12 बच कर 28 मिनट तक रहेगा आज का रहुकाल रहेगा शाम 4 बच कर 15 मिनट से लेकर 5 बच कर 38 मिनट तक आज का दिसाशूल पश्यम दुशा की तरफ रहेगा तो फिलहाल के लिए पश्यम दुशा की ओर की यात्रा ठाल दें आज के दिन पर विशेश है कार्थिक महा प्रारंब और चंद्रक्रहन आज का महा उपाय है आज के दिन भगवान विश्नु को काल तिलर पित करें पाप कर्म नश्ट होंगे चलिए फ्रेंट्स बात करते हैं राशी फल की हमारी पहली राशी है मेश मेश राशी वालों आज आपको नई नई ज्वानकारियां हासिल होंगी आज किसी भी प्रकार का खत्रा न उठाएं घर का वातवरन खुश्नुमा रहेगा जो के पूर्ण कारियों से दूर रहेगे विश्ट्राशी वालों आज कोई अच्छा मौका मिल सकता है जल्द बाजी में कोई भी निर्णय ना लें बढ़ना नुकसान हो सकता है पती पत्नी के बीच खुश्नुमा सम्बंध रहेंगे मिधुर्णाशी वालों आज आपको उधार दिये हुए पैसे वापस मिल सकते हैं दूसरों के चुंता किये बिना अपने कार्यों में परियासरत रहें फारिवारिक माहौल सुखद रहेगा प्रणायाम को अपनी दिन्चर्या में जरूर शामिल करें करकर आशी वालों धर्मकर्म के मामले में भी रुची बनी रहेगी सिहर राशी वालों आज किसी खास व्यक्ति के साथ मिलना हो सकता है कोई रुका हुआ कार्य पूरा हो सकता है किसी मित्र से भी उचित सलह मिल सकती है स्वास्थ्य संबंधी परिश्वानी में सुधार आएगा कन्या राशी वालों आज ग्रह स्थिती अनुकूल रहेगी किसी कर्मचारी की वज़े से कोई नुकसान हो सकता है प्रेम प्रसंगों के लिहाज से भी समय अनुकूल है अनिंद्रा और बेच्वेनी की समस्या रहेगी तुला राशी वालों कोई भी कारे करने से पहले सोच विचार करने काम्याबी भी मिलेगी दूसरों के व्यक्तिकत मामलों से खुद को दूर रखें ला परवाही न करें और अपना उचित ध्यान रखें रिश्यक राशी वालों अपने उपर तनाव को हावी न होने दे प्रेम सम्मंधों में मनमुटाव हो सकता है दिन चर्या कुछ अस्तिविएस्थ रहेगी मौसम की वज़े से गले में इन्फेक्शन हो सकता है दनु राशी वालों किसी प्रियम मित्र से वारतलाप हो सकती है छोटी मोटी पारिवारिक बातों को नजर अंदास करें सब के साथ संबंध मधुर बना कर रखें कुछ समय प्रकति के निकट भी अवश्य वितीत करें मकर राशी वालों आज आप के विचारों की सरहाना होगी आप कारे विस्तार को तरीके से अंज़ाम दे पाएंगे वैवाहिक संबंध मधुर रहेंगे कब्ज और गैस की समस्या परिशान करेंगी कुम्ब राशी वालों दूसरों की बातों में नाएं पारिवारे के जिम्मदारियों के बीच तालमेल बैठाएं भाग दौड और बहनत का असर आपकी स्तेहत पर पड़ सकता है में नाशी वालों आज नई नई बातों की ज्वानकारियां मिलेंगी काम करने के तरीकों में बदलाव हो सकता है प्रेम प्रसंगों में निराशा का मुह देखना पड़ सकता है ध्यान रखें और मेडिटेशन करें इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकॉन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रही हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं धन्यवाद